जय हिंद दोस्तों, कैसे हो आप सभी? मैं प्रीति सिंह एक बार फिर स्वागत करती हूँ आप सभी स्टूडेंट्स का हम सबके चैनल ईपीएस पर। दोस्तों कंटिन्यू करते हैं बिहार स्पेशल की क्लास एक प्यारे से कोट के साथ कि रख हौसला वो मंजर भी आएगा, कि रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चलकर समंदर भी आएगा, कि रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चलकर समंदर भी आएगा। यूँ थक कर ना बैठ ए मंजिल के मुसाफिर, यूँ थक कर ना बैठे मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मज़ा भी आएगा। तो दोस्तों, जैसे कि आप सभी को पता है, हमारा BPSC का एग्ज़ाम 12 फरवरी को है, काफ़ी नज़दीक है, कुछ ही दिन बचे हैं 20 से 25 दिन। तो इसमें हमें बिल्कुल भी थक कर नहीं बैठना है, बिल्कुल एकदम मोटिवेट रहना है कि हमें ये एग्ज़ाम अपना निकालना ही निकालना है, फिर अपने को मेन्स लिखना है और फाइनल इंटरव्यू तक जाकर सिलेक्शन लेना है। तो दोस्तों, इसी प्यारे से कोट के साथ कंटिन्यू करते हैं आज की बिहार स्पेशल की क्लास और CRENT AFFAIRS की क्लास। पिछली क्लास में दोस्तों मैंने दो क्लास लिए जिसमें मैंने बिहार स्पेशल कराया था आपको, सेकंड क्लास में मैंने बिहार की CRENT AFFAIRS कराया था। आज थर्ड क्लास में दोस्तों आज भी हम ऐसे ही सीरीज को आगे कंटिन्यू करेंगे, बिहार का स्पेशल कराऊँगी कुछ और दोस्तों CRENT AFFAIRS के प्रश्न लिए जो कि आपको आने वाले BPSC के एग्जाम में देखने को जरूर मिलेंगे। तो दोस्तों कंटिन्यू करते हैं क्लास। बिहार स्पेशल में दोस्तों मैंने लिया है भौगोलिक सीमाएँ, सेकंड लिया है राजनीतिक परिचय, थर्ड लिया है दोस्तों प्रशासनिक परिदृश्य, फोर्थ लिया है दोस्तों बिहार की जनगणना और फिफ्थ लिया है दोस्तों बिहार का मंत्रिमंडल। दोस्तों मैंने BPSC के पीवाईक्यू सोल्व किए, ये ऐसे सिलेक्टिव टॉपिक लिए हैं जहां से क्वेश्चन बने हैं, तो जहां जहां से क्वेश्चन बने हैं वो भी बताऊंगी और जहां जहां से आने की संभावना है वो भी आज डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों जैसे कि भौगोलिक सीमा है, आप सभी को मैंने पिछली क्लास में बताया था बिहार का दोस्तों अगर आकृति की बात करें तो बिहार की आकृति कैसे कैसी है, तो आप ध्यान में रखेंगे आयताकार है। कैसी है दोस्तों? बिहार की आकृति है आयताकार, ये आप ध्यान में रखेंगे। कैसी है? आयताकार, आयताकार। Then दोस्तों मैंने देखा बिहार में बिहार के बिहार का जो बिहार का जो दोस्तों क्षेत्रफल है वहां से भी क्वेश्चन बने हैं। तो मैंने बिहार का क्षेत्रफल बताया था आपको चौरानवे चौरानवे एक सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर। कितना दोस्तों? चौरानवे एक सौ तिरसठ, चौरानवे एक सौ तिरसठ, चौरानवे एक सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर दोस्तों क्या है? अगर आपसे पूछ लिया जाए बिहार का क्षेत्रफल कितना है तो आप लगाएंगे चौरानवे चौरानवे एक सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर। ये आप ध्यान में रखेंगे। ये BPSC के पीवाईक्यू में दोस्तों क्वेश्चन पूछा गया है। अगर ये पूछ ले कि बिहार संपूर्ण भारत का कितना है, अगर आपसे पूछ लिया जाए कि बिहार संपूर्ण भारत का कितना है तो दोस्तों ये है two point two point eight six percent. कितना दोस्तों? Two point eight six percent Bihar संपूर्ण भारत का है। तो ये चीज तीनों आप ध्यान में रखेंगे। अगर बिहार का आपसे आकृति पूछ लिया जाए कि बिहार की आकृति कैसी है, त्रिभुजाकार है, वर्गाकार है, आयताकार है, तो आप क्या लगाएंगे? आप लगाएंगे कि भाई मैडम ने बताया था बिहार की आकृति है आयताकार। कैसी है फ्रेंड्स?
बिहार की आकृति है आयताकार। देन अगर आपसे बिहार का क्षेत्रफल पूछ लिया जाए तो आप संख्या ऐसे याद कर ले, जैसे मोबाइल के तौर पे याद कर लेते हैं ना, तो दो तीन बार ऐसे रिपीट करेंगे ना, चौरानवे एक सौ तिरसठ, चौरानवे एक सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर। कितना क्षेत्रफल है बिहार का? चौरानवे एक सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर, ये आप ध्यान में रखेंगे। अब दोस्तों बात करते हैं जो बिहार की भौगोलिक सीमाएं हैं, जैसे बिहार है ये किस किस राज्य से लगा हुआ है, तो उस पे चर्चा करते हैं। दोस्तों बिहार उत्तर में नेपाल से, किससे? ये उत्तर है, उत्तर में दोस्तों बिहार लगा हुआ है नेपाल से, किससे? नेपाल से, ये आप ध्यान में रखेंगे। दक्षिण की बात करें तो दोस्तों बिहार दक्षिण में लगा हुआ है झारखंड से, किससे दोस्तों? बिहार की सीमा दक्षिण में झारखंड से लगी हुई है। अगर हम पूर्व में बात करें, पूर्व में बात करें तो दोस्तों पूर्व में लगी हुई है पश्चिम बंगाल के साथ। और अगर पश्चिम में बात करें तो दोस्तों बिहार में पश्चिम की सीमा लगी हुई है अपने उत्तर प्रदेश के साथ। कितने, किसके साथ? उत्तर प्रदेश के साथ। तो ये आप ध्यान में रखेंगे। अगर आपसे एग्जाम में ऐसे पूछ लिया जाए कि बिहार की सीमा उत्तर में किससे लगी हुई है, तो आप लगाएंगे नेपाल से। उत्तर में नेपाल से, दक्षिण में आते हैं तो दक्षिण में झारखंड से, पूर्व में पूछ लिया जाए तो पूर्व पश्चिम, पूर्व पश्चिम बंगाल, ऐसे याद कर लेना, पूर्व में लगी हुई है पश्चिम बंगाल से, वेस्ट बंगाल से। देन लास्ट में अगर आपसे पश्चिम में पूछ लिया जाए, पूर्व की बात होगी पश्चिम, पश्चिम बंगाल, अगर पश्चिम में पूछ लिया जाए तो आप लगाएंगे, आप क्या लगाएंगे? आप लगाएंगे उत्तर प्रदेश। अब दोस्तों ये तो डायरेक्ट ऐसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, मैंने बता दिया कैसे कैसे पूछा जाएगा कि भाई उत्तर में बिहार की सीमा किससे लगी हुई है, नेपाल से, उत्तर प्रदेश से, झारखंड से, राजस्थान से, ऐसे करके ऑप्शन में दे दिया जाए तो आप क्या लगाएंगे कि भाई उत्तर में बिहार की सीमा लगी हुई है नेपाल से, किससे? नेपाल से। दक्षिण में झारखंड से, पूर्व में पश्चिम बंगाल से, पश्चिम में आ जाए तो आप लगाएंगे उत्तर प्रदेश पे। नेक्स्ट पे मूव करते हैं जो कि है राज्य की सीमा से लगे, ऐसे आ जाए कि बिहार राज्य की सीमा से कितने राज्य या कितने, कितनी सीमाएं लगी हुई है, तो आप याद रखेंगे तीन, ये मैंने बता दी, पश्चिम बंगाल, उत्तर प्रदेश, झारखंड, ये याद रखेंगे। राज्य की सीमा से लगे राज्य, ऐसे आ जाए क्वेश्चन, राज्य की सीमा से, राज्य की सीमा से लगे राज्य, तो आप तीन याद रखेंगे, कौन कौन से? पश्चिम बंगाल, उत्तर प्रदेश और झारखंड। देन कैसे क्वेश्चन बन सकता है, उत्तर प्रदेश की सीमा से लगे बिहार के कितने राज्य हैं, ऐसे करके क्वेश्चन आ जाए कि बिहार के कितने राज्य उत्तर प्रदेश यूपी की सीमा से लगे हुए हैं, तो दोस्तों इनकी संख्या है एट। कितनी संख्या है? आठ, आप याद रखेंगे आठ। ये कौन कौन से राज्य हैं जो <clears throat> कौन कौन से उत्तर प्रदेश की सीमा से लगे राज्य कौन कौन से है बिहार के, तो आप ध्यान में रखेंगे।
रोहतास, कैमूर जिले उत्तर प्रदेश की सीमा से जिले, आपको सिंपल सिंपल समझिएगा। अगर ऐसे आ जाए बिहार, बिहार की आपको पता है बिहार की जो सीमा है वो उत्तर प्रदेश से लगी हुई है। किससे लगी हुई है? उत्तर प्रदेश से लगी हुई है पश्चिम में। अब ऐसे आ जाएगा जो बिहार के कितने जिले उत्तर प्रदेश की सीमा से लगे हुए हैं, तो आप लगाएंगे एट। कितने एट, ये आप ध्यान में रखेंगे। कितने एट, कौन कौन से हैं? रोहतास, कैमूर, बक्सर, भोजपुर, सारण, सिवान, गोपालगंज और पश्चिम चंपारण। ये आठ जिले आप याद रखेंगे बिहार के, जो कि उत्तर प्रदेश की सीमा से लगे हुए हैं। कई बार डायरेक्ट संख्या पूछ लेते हैं, कई बार इनके नाम आ जाएंगे और पूछ लेंगे इनमें से कौन सा नहीं लगा हुआ उत्तर प्रदेश की सीमा से, तो आप उसको एलिमिनेट करके राइट कर देंगे अगर आपको एट ये याद है बिहार के जिले जो कि उत्तर प्रदेश की सीमा से लगे हुए हैं। मूव करते हैं नेक्स्ट पे, जो कि है बिहार की सीमा से लगा एकमात्र देश है। बिहार की सीमा से लगा एकमात्र देश कौन सा है? आपको दे दे भूटान, नेपाल, चीन, तीन चार करके ऐसे ऑप्शन में दे दे। तो अभी मैंने बताया उत्तर में जो बिहार की सीमा है वो किससे लगी हुई है? नेपाल से। अब नेपाल तो देश हो गया, राज्य की बात आए तो आप तीन ही लगाएंगे। अगर आ जाए बिहार राज्य की सीमा कितने राज्यों से लगी हुई है तो आप तीन लगाएंगे कि भाई पश्चिम बंगाल, उत्तर प्रदेश, झारखंड। लेकिन क्वेश्चन को समझिएगा, अगर बिहार की सीमा से लगा एकमात्र देश पूछ लिया जाए तो आप लगाएंगे नेपाल, जो कि मैंने समझा है कि भाई उत्तर से बिहार, नेपाल से की सीमा, नेपाल और बिहार की सीमा टच होती है। तो अगर आ जाए कि बिहार की सीमा से लगा एकमात्र देश है तो आप लगाएंगे नेपाल, जो कि उत्तर में है। ये आप ध्यान में रखेंगे। मूव करते हैं दोस्तों नेक्स्ट पे, जो कि है सबसे उत्तरी जिला। सबसे उत्तरी जिला क्या है? बिहार का सबसे उत्तरी जिला बताइए। आपको तीन चार ऑप्शन में दे देंगे, पश्चिम चंपारण, पूर्वी चंपारण, गया, कैमूर, किशनगंज। तो आप लगाएंगे सबसे उत्तरी जिला है बिहार का सबसे उत्तरी जिला है पश्चिम चंपारण। क्या? पश्चिम चंपारण बिहार का, बिहार का क्या उत्तरी जिला है, ये आप ध्यान में रखेंगे। मूव करते हैं दोस्तों नेक्स्ट पे, जो कि है सबसे दक्षिण जिला पूछ लिया जाए, बिहार राज्य का सबसे दक्षिण जिला कौन सा है? तो ये है गया। गया, गया के बारे में मैंने कितनी इन्फॉर्मेशन आपको पिछली क्लास में दी है तो वो देख लेना, अगेन रिपीट करके कोई फायदा नहीं है। आप वो क्लासेस देखेंगे ना तो गया से भी दोस्तों कई बार क्वेश्चन बने हैं, जैसे कि सबसे ठंडा ठंडा जिला कौन सा है, सबसे गर्म कौन सा है, सब ताप सब तापमान में सबसे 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 ज़्यादा तापमान किस जिले का है, तो वो मैंने पिछली क्लासेस में बिहार की कवर करा रखा है, तो वो देख लेना आप, क्योंकि आज बहुत सारी चीज़ें मुझे कवर करानी है। तो मूव करते आगे, जैसे दक्षिण में आए तो आप गया लगाएंगे, दक्षिण जिला पूछ लिया जाए ना बिहार का दक्षिण जिला बताइए तो आप गया लगाएंगे।
बिहार का पश्चिम जिला पूछ लिया जाए तो आप लगाएँगे कैमूर। कौन सा दोस्तों? कैमूर। बिहार का पश्चिम जिला है कैमूर, ये आप ध्यान में रखेंगे। बिहार का अगर पूर्वी जिला पूछ लिया जाए, पूर्वी किशनगंज है। अगर बिहार का पूर्वी जिला आपसे पूछ लिया जाए तो आप लगाएँगे किशनगंज। तो दोस्तों ये तो हो गई भौगोलिक सीमा की बात। कौन सी? बिहार की भौगोलिक सीमा की बात। यहाँ से भी BPSC में दोस्तों पिछले जो पीवाईक्यू है क्वेश्चंस बने हैं, तो इनको आपको अच्छे से कर लेना है कि आप इस बार आपको BPSC में यहाँ से क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। अच्छे से इसको आपको देखना और बिल्कुल भी कक्षा को स्किप नहीं करना है। ये आप RIVISION के तौर पर भी देख सकते हैं। जिन बच्चों ने तैयारी कर रखी है और वो लास्ट में RIVISION कर रहे हैं, तो आप ये RIVISION करेंगे ना तो आप जल्दी से चीज़ों को माइंड में और रिकॉल कर पाएंगे कि अच्छा ये तो हमें याद है, ये तो हमें याद है। तो फिर कॉन्फिडेंस ना बूस्ट होता है कि भाई ये सब चीज़ें तो हमें याद है, हम अच्छा ही करेंगे। और दोस्तों यही है, आपको बिल्कुल कॉन्फिडेंट रहना है, जितनी भी आपने तैयारी करी है उस पर विश्वास करना है कि हमने जितना पढ़ा है बहुत है। ये नहीं सोचना कि अभी ये तैयार नहीं है, वो तैयार नहीं है, ये तो रह ही गया, प्राचीन इतिहास रह गया, BPSC का स्पेशल रह गया, तो इन सब पे ध्यान नहीं देना है। जितनी तैयारी की है उस पर विश्वास रखें और RIVISION RIVISION लास्ट मंथ में अपना RIVISION पे ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान दे, तो आप पीटी में अच्छा प्रदर्शन करके आएंगे। तो दोस्तों ये तो हो गई भौगोलिक सीमा की बात। बात करते हैं बिहार के राजनीतिक पर, राजनीतिक परिचय की। किसके? राजनीतिक परिचय की। तो दोस्तों अगर ये पूछ लिया जाए आपसे कि बिहार की विधानमंडल कैसी है, बिहार की विधानमंडल कैसी है, तो आप लगाएंगे वि, वि, जो दोस्तों बिहार है इसकी विधानमंडल है द्विसदनीय। कैसी है? द्विसदनीय। द्विसदनीय का क्या मतलब होता है? बिहार में दो सदन है। कौन कौन से? एक तो विधान परिषद है और विधानसभा है। अब दोस्तों इनकी संख्या से भी कई बार क्वेश्चन पूछ लिया जाता है और कई बार ऐसे भी पूछ लिया जाता है डायरेक्ट कि बिहार के कितने सदन हैं। एक सदन है, द्विसदनीय व्यवस्था है, ऐसे करके ऑप्शन में आ जाए तो आप लगाएंगे कि भाई जो बिहार की राजनीतिक व्यवस्था या बिहार में द्विसदनीय व्यवस्था पाई जाती है। दो सदन कौन कौन से है वो मैंने बता दिया, एक तो विधान परिषद और विधानसभा। इस अब दोस्तों बात करते हैं इनकी सदस्य संख्या की, कि जो विधान परिषद है और विधानसभा है बिहार की, इनमें सदस्य संख्या कितनी है। तो बात करते हैं विधान परिषद की। विधान परिषद की अगर आपसे सदस्य संख्या पूछ ली जाए तो स्टूडेंट्स आप लगाएंगे 75। आपको ऐसे ऑप्शन में दे दे 70, 72, 75 ऐसे करके, तो आप लगाएंगे कि भाई विधानसभा, बिहार की जो विधानसभा है वहां पर सदस्य संख्या, जो सदस्य संख्या है, मेंबर की जो संख्या है वो है 75। कितनी? 75, 75 आप ध्यान में रखेंगे। बात करते हैं बिहार की विधान विधानसभा की। किसकी? विधानसभा की। तो दोस्तों विधानसभा, बिहार की विधानसभा की सदस्य संख्या है 243। कितनी? 243, 243। कितनी है? 243, ये आप ध्यान में रखेंगे। अब दोस्तों बात करते हैं बिहार की राज्यसभा और लोकसभा के सदस्य संख्या की।
राज्यसभा में सदस्य संख्या है सोलह और लोकसभा में है चालीस। कितनी है? लोकसभा में चालीस सदस्य संख्या है और राज्यसभा की अगर बात करें तो इसमें है सिक्सटीन। ये आप ध्यान में रखेंगे। ये तो हो गई दोस्तों राजनीतिक परिचय की बात, बिहार के राजनीतिक परिचय की बात। अब मूव करते हैं प्रशासनिक परिदृश्य, बिहार के प्रशासनिक परिदृश्य पे। दोस्तों राज्य का उच्च न्यायालय अगर पूछ लिया जाए कि जो बिहार राज्य है, बिहार राज्य का उच्च न्यायालय कहाँ पर स्थित है, तो ये है पटना में। कहाँ पर? पटना में। और इसकी स्थापना कब हुई थी ये आप ध्यान में रखेंगे, तीन फरवरी 1916 को। कितने? तीन फरवरी 1916 को राज्य, जो बिहार राज्य है, उच्च न्यायालय की स्थापना हुई थी पटना में। कब हुई थी? तीन फरवरी 1916 को। ये आप ध्यान में रखेंगे। अब बिहार में दोस्तों कितने जिले हैं, ये मैंने पहली कक्षा में भी कराया था, फिर से बता देती हूँ। बिहार में अगर जिले की संख्या पूछ ली जाए तो आप लगाएंगे 38। अभी वर्तमान में बिहार में जिलों की संख्या है 38। कई बार ऐसे क्वेश्चन आ जाता है कि बिहार का 38वां अड़तीसवां जिला कौन सा है, तीन चार आपको ऑप्शन में दे देंगे, तो आपको ध्यान में रखना है बिहार का अड़तीसवां जिला है अरवल। क्या? अरवल, ये आप ध्यान में रखेंगे। मूव करते हैं नेक्स्ट पे। दोस्तों पंचायत से भी क्वेश्चन बन जाता है, तो पंचायत का तो वैसे पॉलिटी में मैंने पीवाईक्यू में देखा है, BPSC में क्वेश्चन बनाया, तो पंचायत का टॉपिक मैंने जीएस सेकंड जो कि मैंने भारतीय राज व्यवस्था के 38 लेक्चर ले रखे वहां पर अच्छे से कंप्लीट कराया है, तो आप वो क्लास दोस्तों जरूर देखना। पंचायती राज से BPSC में क्वेश्चन बने हैं, तो 38 क्लास आप फटाफट RIVISION करेंगे ना, तो वहां पर मैंने वही वही टॉपिक कराया जो पीटी में आने हैं, तो आपकी काफी मदद हो जाएगी उन्हें ना स्पीड में। ये मैं ये नहीं कह रही कि आप नॉर्मल स्पीड पे देखें, आप ना जैसे 1.5 आपने तैयारी तो कर रखी है, जैसे अगर आपको RIVISION करना है तो आप ना उसे 1.5 पे 2 पे करके देख सकते हैं, आपकी पॉलिटी की सारी RIVISION हो जाएगी, वहां से आपको बहुत सारे क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। अब जैसे अगर बिहार में दोस्तों पंचायत की संख्या की बात करें, अगर ऐसे आ जाए बिहार में पंचायतों की संख्या कितनी है, तो आप ध्यान में रखेंगे तिरासी, ऐसे ही तिरासी सतासी थोड़ा इजी हो जाता है, इसलिए मैं थोड़ा तोड़ के संख्या को बताती हूँ। अगर आपको ऐसे याद हो जाए कि भाई तिरासी सतासी, तो ऐसे याद कर ले, नहीं तो आठ आठ हजार तीन सौ सतासी हिंदी में। हिंदी में थोड़ा बच्चों को याद करने में दिक्कत होती है ना, मैं तो हिंदी में याद करती हूँ, मुझे ऐसे याद हो जाता है, मैं संख्या को ऐसे कर लेती हूँ कि भाई तिरासी सतासी तिरासी सतासी, दो तीन बार याद कर रिपीट करूंगी ना हो जाएगी। जैसे मैंने अगर यहाँ के क्षेत्रफल की बात करें तो मैंने याद कर लिया चौरानवे एक सौ तिरसठ, कितना, जैसे बिहार का क्षेत्रफल है ना चौरानवे एक सौ तिरसठ, तो वो माइंड में बैठ गया। ऐसे चौरानवे एक सौ तिरसठ, चौरानवे एक सौ तिरसठ दो तीन बार बोलोगे ना तो याद हो जाएगा। अगर आपको वैसे याद हो एट थ्री एट थ्री एट सेवन तो ऐसे याद कर लेना, अगर ऐसे याद होए तिरासी सतासी ऐसे कर लेना या ऐसे कर लेना आठ हज़ार तीन सौ सतासी। कितनी पंचायत पंचायतों की संख्या कितनी है? आठ हज़ार तीन सौ सतासी। जैसे जिसको याद हो, जैसे जिसको कंफर्ट हो वैसे याद कर लेना। संख्या याद करनी है, माइंड में बैठाना है, एग्जाम में राइट करके आना है, तो जैसे आपके तरीके से आपको याद हो वैसे कर लेना है, इसमें कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। अब दोस्तों बात करते हैं बिहार के मंत्रिमंडल की। किसकी? बिहार के मंत्रिमंडल की। यहाँ से भी दोस्तों एग्जाम में स्टेट लेवल पीसीएस जो कि आप BPSC देने वाले हैं बारह फरवरी को, यहाँ से क्वेश्चन बनता है। मैंने BPSC के पीवाई के सोल्व करे हैं, तो इसी आधार पर मैंने फिर क्लास भी डिजाइन की आपके लिए कि भाई आपकी RIVISION हो जाएगी, या जो बच्चे थोड़ा लास्ट में थोड़ा डाउट रहता है ना कि भाई कैसे क्वेश्चन बन रहे हैं या क्या है, सेल्फ कॉन्फिडेंस नहीं आता है, तो आप ये RIVISION के तौर पर देखेंगे ना तो आपको अपना आ, मतलब लेवल पता चल जाएगा कि हाँ हमने सही दिशा में तैयारी करी है, हम अच्छा प्रदर्शन करके आएंगे। तो दोस्तों बिहार के मंत्रिमंडल की बात करते हैं, जो वर्तमान में बिहार का मंत्रिमंडल है। अगर सीएम पूछ लिया जाए कि बिहार के सीएम कौन है, ये ऑलमोस्ट सभी बच्चों ने याद कर लिया होगा, सभी को पता भी होगा। बिहार के सीएम मतलब कि मुख्यमंत्री कौन है? नीतीश कुमार। कौन है? नीतीश कुमार। देन दोस्तों बात करते हैं बिहार के सीएम तो सबको पता होगा, लेकिन उप मुख्यमंत्री होते हैं ना, उसमें दिक्कत होगी बच्चों को, लेकिन आपको ये भी याद कर लेना है क्योंकि सीएम तो सबको पता है, सब राइट ही करके आएंगे, लेकिन क्या पता उप मुख्यमंत्री से पूछ ले तो आप लगाएंगे तेजस्वी तेजस्वी प्रसाद यादव। बिहार के उप मुख्यमंत्री कौन है? आप लगाएंगे तेजस्वी प्रसाद यादव यहाँ के मुख्यमंत्री है, ये आपको ध्यान में रखना है। बात करते हैं दोस्तों बिहार के राज्यपाल की। किसकी? बिहार के राज्यपाल मतलब कि गवर्नर की। कौन है? फा, फागू चौहान। फागू चौहान दोस्तों बिहार के गवर्नर है, मतलब कि राज्यपाल है, ये आप ध्यान में रखेंगे। मूव करते हैं नेक्स्ट पे। अगर आपसे शिक्षा मंत्री पूछ लिया जाए कि बिहार बिहार राज्य का शिक्षा मंत्री बताइए कौन है, तो आप लगाएंगे चंद्रशेखर। कौन है दोस्तों? बिहार के वर्तमान में शिक्षा मंत्री हैं चंद्रशेखर। कौन? चंद्रशेखर, ये आप ध्यान में रखेंगे। बात करते हैं कानून मंत्री की कि भाई बिहार के कानून मंत्री कौन है, तो आप ध्यान में रखेंगे कार्तिक कुमार। कौन है? कार्तिक कुमार बिहार के कानून मंत्री हैं। मूव करते हैं नेक्स्ट पे जो कि है कृषि मंत्री। अगर पूछ लिया जाए तो दोस्तों बिहार के कृषि मंत्री हैं सुधा सुधाकर सिंह। कौन है? सुधाकर सिंह। मूव करते हैं नेक्स्ट पे जो कि है पंचायती राज। दोस्तों पंचायती राज बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है, तो मैं फिर से बोलूंगी ये टॉपिक आप जो मैंने इंडियन पॉलिटी की क्लास कराई है वहां पर जाकर अच्छे से देखना, वहां पर ऑब्जेक्टिव भी कराए हैं, पूरा थ्योरी से चार से पांच क्लास मैंने पंचायती राज पे करा रखी है, तो इस टॉपिक को आपको अच्छे से करके जाना है, यहाँ से पक्का क्वेश्चन बनता ही बनता है, तो आप RIVISION कर लेना, जिन्होंने नहीं पढ़ा वो वहां से पढ़ सकते हैं। तो पंचायती राज के अगर आपसे पूछ लिया जाए पंचायती राज के मंत्री कौन है? तो ये बने हैं मुरारी प्रसाद गौतम। कौन? मुरारी प्रसाद गौतम, ये आप ध्यान में रखेंगे। परिवहन मंत्री की बात करें तो ये शीला कुमारी बनी है। अगर पूछ लिया जाए कि बिहार के परिवहन मंत्री कौन बने हैं या कौन बनी है तो आप लगाएँगे शीला कुमारी दोस्तों यहाँ की परिवहन मंत्री बनी है। ये हो गई दोस्तों बिहार के मंत्रिमंडल की बात। मूव करते हैं दोस्तों बिहार की जनगणना पर। किस पर? बिहार की जनगणना। दोस्तों मैंने पीवाईक्यू में देखा बिहार की जनगणना से भी क्वेश्चन बने हैं, तो इसको भी हम अच्छे से कवर कर लेते हैं। अगर एग्जाम में यहाँ से हंड्रेड परसेंट बनता ही बनता है, ऐसे कोई एक्स वाई जेड में चीज़ें नहीं मैंने कराई कि नहीं, थोड़ी संभावना होती है ना कि डाउट होता है कि आएगा या नहीं आएगा। दोस्तों मैंने ऐसे टॉपिक डिजाइन किए कि यहाँ से क्वेश्चन पीवाईक्यू में पूछे गए हैं और अगेन पूछने की संभावना है, तो ये हंड्रेड परसेंट संभावना हटा दो, ये वर्ड हटा ही दो आप, हंड्रेड परसेंट यहाँ से क्वेश्चन बनेगा। क्योंकि अगर आपने BPSC के पीवाईक्यू सॉल्व करे हैं तो आपने देखा होगा भौगोलिक सीमाओं से भी क्वेश्चन पूछे गए हैं, राजनीतिक परिचय जैसे कि विधानमंडल कितनी है, द्विसदनीय है या एक सदनीय है, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा गया है। प्रशासनिक परि, परिदृश्य, परिदृश्य से भी क्वेश्चन पूछे गए, मतलब कि जैसे कि जिले कितने हैं और उच्च न्यायालय की स्थापना कहाँ पर हुई, और इसकी स्थापना, स्थापना से पूछ लेंगे तीन फरवरी उन्नीस सौ सोलह, या राज्य का उच्च न्यायालय कहाँ पर है, पटना में, यहाँ से भी क्वेश्चन बने। पंचायतों की संख्या से पूछ लेंगे। और बिहार का मंत्रिमंडल तो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, सीएम, गवर्नर, उप मुख्यमंत्री, कानून मंत्री, यहाँ से आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। अब दोस्तों बात करते हैं बिहार की जन जनगणना की, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है, तो इसको भी आपको आराम से सुनना है क्योंकि यहाँ पर डाटा है। आप सभी को पता है डाटा सब बच्चे यही सोचते हैं कि लास्ट में याद कर लेंगे, क्योंकि ये सही भी है। अगर हम पहले से डाटा को याद करते हैं तो ये डाटा ना रिमूव हो जाते हैं। जैसे कि अगर हम बजट की बात करें, बजट में भी काफ़ी डाटा होता है, और जैसे बिहार का आर्थिक सर्वेक्षण हो गया या बिहार का बजट हो गया या उत्तर प्रदेश का बजट आर्थिक सर्वेक्षण हो गया, तो इन चीज़ों को हम या, याद बाद में ही करते हैं कि भाई क्योंकि डाटा है, अगर पहले से याद करेंगे तो माइंड से स्किप हो जाएगा। तो हम सोचते हैं कि एग्जाम से दस पंद्रह दिन पहले या एक महीने पहले इसको याद करेंगे, बैठा लेंगे। तो दोस्तों अपने जैसे जनगणना का भी यही होता है, इसमें भी डाटा है, तो इसको आपको अच्छे से धैर्यपूर्वक सुनना है। और अगर याद नहीं होता ना, जो चीज़ याद है वो तो ठीक है, वो माइंड में स्टेबल है, जो चीज़ याद नहीं है ना उसे प्रैक्टिस करना बार बार कि ये अच्छा यहाँ पर है, ये यहाँ पर है, इसकी ये है, इसका परसेंटेज इतना है, तो आपको याद हो जाएगी। बात करते हैं बिहार की जनगणना की। कुल जनसंख्या अगर आपसे पूछ ले बिहार की, बिहार की कुल जनसंख्या कितनी है, तो आप लगाएंगे दस चालीस निन्यानवे चार सौ बावन। मैंने ऐसे याद किया, आप भी ऐसे याद कर लेना, दस चालीस निन्यानवे चार सौ बावन। कितनी? दस चालीस निन्यानवे चार सौ बावन। ऐसे करके आप संख्या को याद कर लेंगे। तो ये तो हो गई बिहार की कुल जनसंख्या की बात। अगर सर्वाधिक जनसंख्या पूछे, सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व की बात करें कि बिहार, बिहार में सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व कहाँ पर है, तो आप ध्यान में रखेंगे शिवहर। शिवहर का दोस्तों जनसंख्या घनत्व सबसे ज्यादा है बिहार में।
अगर न्यूनतम जनसंख्या घनत्व की बात करें तो ये है कैमूर में। बिहार में सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व कहाँ पर है? शिवहर में। कितना है? 880, आठ, अठारह सौ अस्सी, सॉरी, अठारह सौ अस्सी, ये ध्यान में रखेंगे। सबसे न्यूनतम जनसंख्या घनत्व है कैमूर का, कितना है? 488। कितना है? 488, ये आप ध्यान में रखेंगे। बात करते हैं बिहार के लिंगानुपात की। यहाँ से क्वेश्चन दोस्तों बिहार जनगणना से 100%, आप 100% मैं गारंटी ले रही हूँ, यहाँ से जनगणना से आपको बिहार पीसीएस में देखने को मिलेगा मिलेगा। तो आराम से सुनना है और वीडियो को स्किप नहीं करना है, रिक्वेस्ट यही है। और ज़्यादा से ज़्यादा आपको वीडियो को शेयर करना है जितने भी फ्रेंड आपके BPSC की तैयारी कर रहे हैं। बात करते हैं दोस्तों बिहार के लिंगानुपात की। तो दोस्तों बिहार का लिंगानुपात है एक हज़ार पुरुष पर, एक हज़ार पुरुष पर 918। कितना है बिहार का अनुपात? 918, मतलब कि एक हज़ार पुरुष पर महिलाओं की संख्या कितनी है? 918। तो ये आप ध्यान में रखेंगे। कितना है? एक हज़ार पुरुषों पर, एक हज़ार पुरुषों पर महिला प्रति हजार पुरुषों पर, मतलब महिला प्रति हजार, एक हजार पुरुषों पर महिलाओं की संख्या कितनी है? 918। कितनी? 918, ये आप ध्यान में रखेंगे। बात करते हैं सर्वाधिक लिंगानुपात की। वही बिहार में सर्वाधिक लिंगानुपात, लिंगानुपात कहाँ पर है? तो ये है गोपालगंज में। कहाँ पर? गोपालगंज में एक, एक हजार इक्कीस। कितना है? एक हजार इक्कीस, ये आप ध्यान में रखेंगे। अगर न्यूनतम लिंगानुपात की बात करें, बिहार में न्यूनतम लिंगानुपात कहाँ पर है? तो आप ध्यान में रखेंगे मुंगेर, मुंगेर में। यहाँ पर कितना है? आठ सौ छिहत्तर, आठ सौ छिहत्तर, ये आप ध्यान में रखेंगे। बात करते हैं दोस्तों बिहार में साक्षरता दर की। किसकी साक्षरता दर की? अगर बिहार की साक्षरता टोटल आ जाए, बिहार की साक्षरता दर टोटल कितनी है, तो आप ध्यान में रखेंगे 61.8%। टोटल कितनी है? सिक्सटी, 61.8%। इसमें मेल की कितनी है और फीमेल की कितनी है, मतलब कि पुरुषों की कितनी है, महिलाओं की कितनी है। तो दोस्तों पुरुषों की बात करें तो 71.2% जो मेल है, जो पुरुष है, वो साक्षर हैं। और अगर महिलाओं की बात करें तो इनकी संख्या कम है। महिलाओं की संख्या मतलब महिलाओं की साक्षरता दर है 51.5%। कितनी है? 51.5%, ये आप ध्यान में रखेंगे। बात करते हैं साक्षरता दर, सर्वाधिक दर कौन से कहाँ पर है? रोहतास में। कहाँ पर है? रोहतास में। कितनी है? 73.37%। बात करते हैं साक्षरता में न्यूनतम दर किसकी है, तो ये है पूर्णिया की। कौन से जिले की है? पूर्णिया की। अगर ऐसे आ जाए कि साक्षरता दर सर्वाधिक, सर्वाधिक साक्षरता दर बिहार के किस जिले की है, तो आप लगाएंगे रोहतास की। किसकी है? रोहतास की। कितने परसेंट है? 73.37% है। कितने परसेंट है? 73.37% है, ये आप ध्यान में रखेंगे। अगर न्यूनतम दर पूछ ली जाए कि बिहार में साक्षरता दर न्यूनतम दर किस, किस ज़िले की है तो आप लगाएँगे पूर्णिया की। कितनी है? 51.8 परसेंट। तो दोस्तों ये तो थी जो बिहार का विशेष है। बिहार की मैंने आपको स्पेशल चीज़ें कराई, जैसे कि अप, कितने पाँच टॉपिक कवर किए, भौगोलिक भौगोलिक सीमाएँ कराया, सेकंड मैंने कराया राजनीतिक परिचय, थर्ड कराया प्रशासनिक परिचय, और फोर्थ फोर्थ की हमने, फोर्थ किया हमने बिहार का मंत्रिमंडल, फिफ्थ किया बिहार की जनगणना। अब दोस्तों मूव करते हैं बिहार की करंट अफेयर पर, जो कि सन 2022 की मैंने करंट अफेयर ली है जनवरी महीने की। तो ऐसे करके कर लेंगे जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, ऐसे करके मैं आपको पूरी सन 2022 की जो करंट अफेयर है वो कवर करा दूँगी। यहाँ से आपको करंट अफेयर की क्लास से काफ़ी मदद होगी। अगर दोस्तों मेरी क्लास से आपको एग्जाम में 10 से 12 प्रश्न भी करंट अफेयर को करंट अफेयर के देखने को मिलते हैं तो ये बहुत बड़ी बात होगी। आप इसको RIVISION के तौर पर देखना, मैं ये नहीं कह रही कि आप हंड्रेड परसेंट इसी पे डिपेंड हो जाए, आपने तैयारी तो कर रखी होगी। लास्ट में, लास्ट के लिए कोई तैयारी नहीं छोड़ता है, तो मंथ तो लास्ट का ऐसा ही होता है। जैसे BPSC वाले हैं तो अभी जनवरी उनका बहुत ही स्पेशल है, तो वो RIVISION पे ज़्यादा ध्यान दे रहे होंगे। जो बच्चा आठ घंटे पढ़ रहा होगा वो उसने अभी बारह घंटे कर दिया होगा कि RIVISION करते हैं फटाफट। तो आप इसको ना फटाफट RIVISION के तौर पर देखें। जो चीज़ें आपको जैसे करंट अफेयर आपने पढ़ रखा होगा ना, जो चीज़ें याद है वो तो रिवाइज हो जाएँगी, और क्या पता यहाँ से कुछ आपको नई जानकारी मिले और क्या पता यहीं से क्वेश्चन आ जाए, तो आपको RIVISION के तौर पर ये क्लास देखनी है। तो दोस्तों पहले ही करंट अफेयर का क्वेश्चन लिया है, जहानाबाद के किस युवा को वैज्ञानिक पुरस्कार सन 2021 से सम्मानित किया गया है? क्या है क्वेश्चन कि जहानाबाद के किस युवा को वैज्ञानिक पुरस्कार सन 2021 से सम्मानित किया गया है? तो ये किया गया ओम प्रकाश गुजेला को। किसको? ओम प्रकाश गुजेला को। कई बार दोस्तों जैसे सन 2021 की 21 में जो चीजें हुई होती है ना, जैसे ये वैज्ञानिक पुरस्कार सन 2021 का बहुत महत्वपूर्ण है। अभी जैसे अपना बाईस तेईस में पेपर है, स्टार्टिंग में ही है फरवरी, तो ना डेढ़ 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 साल की जो स्टेट लेवल पीसीएस होता है वहां से डेढ़ से दो साल की करंट अफेयर आती आती है। कई बार 21 की भी पूछ लेंगे, 22 की तो आएगी आएगी। तो दो तीन पर्सन जैसे जो महत्वपूर्ण लगते हैं ना हर क्लास में, 21 के भी करते हुए चलेंगे, क्योंकि जो ये पुरस्कार होते हैं सूचकांक होते हैं। जैसे अगर हम हंगर इंडेक्स की बात करें, अगर सन 2023 का आ गया तो वहां से तो पूछेंगे, कई बार 22 का भी पूछ लेंगे और स्टेटमेंट में कई बार 21 का भी पूछ लेते हैं। तो ऐसे अपने को दो मतलब डेढ़ से दो साल की करंट अफेयर को कवर करते हुए चलना है। तो ये बात हो रही है 21 की। जहानाबाद के किस युवा को वैज्ञानिक पुरस्कार सन 2021 से सम्मानित किया गया, तो आप ध्यान में रखेंगे ओम प्रकाश गुजेला को, ओम प्रकाश गुजेला को।
देन मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बिहार के किन दो मैथिली लेखकों को सन 2021 में साहित्य अकेदमी का युवा पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो ये दो को किया गया है। कौन कौन है? अनमोल झा और अमित मिश्र। इन दोनों का आप ध्यान, नाम ध्यान में रखेंगे, अनमोल झा और अमित मिश्र अमित मिश्र को सन 2021 का साहित्य अकेदमी का युवा पुरस्कार से इन दोनों को सम्मानित किया गया, ये आप ध्यान में रखेंगे। मूव करते हैं नेक्स्ट पर, जो कि है कौन सा राज्य सरप्लस बिजली उत्पादन करने वाला राज्य बन गया है? सरप्लस बिजली उत्पादन की बात हो रही है कि कौन सा ऐसा राज्य है जो सरप्लस बिजली उत्पादन करने वाला राज्य बन गया है? तो ये बन गया है बिहार राज्य। कौन? बिहार राज्य, ये आप ध्यान में रखेंगे। और बिहार दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 22 मार्च को। कब कब मनाया जाता है? अगर आ जाए बिहार दिवस कब सेलिब्रेट किया जाता है तो आप लगाएंगे 22 मार्च। कब? 22 मार्च को, आप ये ध्यान में रखेंगे। मूव करते हैं नेक्स्ट पे, जो कि है बिहार के किस जिले में शिक्षा उड़ान की शुरुआत की गई? अगर आ जाए बिहार के कौन से जिले में शिक्षा उड़ान की शुरुआत की गई तो आप लगाएंगे समस्तीपुर। क्या? समस्तीपुर, ये आप ध्यान में रखेंगे। मूव करते हैं फिफ्थ क्वेश्चन पे, जो कि है बिहार के किस जिले के धनौती नदी प्रोजेक्ट ईस्ट जोन में अव्वल आया? या बिहार का कौन सा जिला धनौती नदी प्रोजेक्ट ईस्ट जोन में अव्वल आया? तो ये आया है पूर्वी चंपारण। कौन आया? पूर्वी चंपारण। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि सिक्स नंबर का है। बिहार के किस जिले से बनी पहली सांसद शकुंतला देवी का निधन हो गया है? तो दोस्तों जो ये शकुंतला देवी थी ये बिहार की, बिहार जिले, बिहार की पहली सांसद बनी थी, बिहार जिले की पहली सांसद बनी थी, ये आपको ध्यान में रखना है। इनका भी निधन हो गया है। ये कहाँ से कहाँ हो गया है? बांका। क्या है क्वेश्चन? बिहार के किस जिले से बनी पहली सांसद शकुंतला देवी का निधन हो गया है? बांका। ये आप ध्यान में रखेंगे। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि है राज्य राज्य सरकार द्वारा कौन से संक्रमण से पीड़ित होने वाले व्यक्तियों के साथ भेदभाव करने पर दंडित करने की घोषणा की गई है? जो बिहार राज्य सरकार है, बिहार राज्य सरकार द्वारा कौन से संक्रमण से पीड़ित होने वाले व्यक्तियों के साथ भेदभाव करने से दंडित करने की घोषणा की गई है? दोस्तों अभी बिहार राज्य ने क्या किया है, जैसे जो व्यक्ति एड्स से एड्स से पीड़ित हो जाते हैं, लोग उनके साथ भेदभाव बहुत ज्यादा करते हैं। तो अभी बिहार सरकार ने अगर किसी व्यक्ति को एड्स हो जाता है और उसके साथ भेदभाव करते हैं तो बिहार गवर्नमेंट ने उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई करने का मतलब उन्हें दंडित करने की घोषणा की है। ये आप ध्यान में रखेंगे। अगर क्वेश्चन ऐसे आ जाए कि किस राज्य सरकार ने, किस राज्य सरकार ने ऐसा कौन सा संक्रमण का रोग है जिससे पीड़ित होने वाले व्यक्ति के साथ अगर कोई भेदभाव करेगा उसे दंडित करने का घोषणा की है, तो ये बिहार सरकार ने की है। बीमारी ध्यान रखें एड्स। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि है किस योजना के तहत बिहार में जल्द जल्द जलमार्ग, सड़क मार्ग और रेल मार्ग के साझा जंक्शन बनाए जाएँगे? तो ये पीएम गति शक्ति योजना के तहत बनाए जाएँगे। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि है, किस विभाग द्वारा मुख्यमंत्री किशोरी योजना के लिए बानवे करोड़ 92 करोड़ रुपए जारी किए गए? तो ये किए गए हैं शिक्षा विभाग। क्या है? किस विभाग के द्वारा, कौन सा ऐसा विभाग है जिसके द्वारा मुख्यमंत्री किशोरी योजना योजना कौन सी है? मुख्यमंत्री किशोरी योजना के लिए बानवे करोड़ 92 करोड़ रुपए जारी किए गए। तो ये किए गए हैं शिक्षा विभाग के द्वारा। किसके द्वारा? शिक्षा विभाग के द्वारा। मूव करते हैं टेन क्वेश्चन पे, जो कि है बनारस की तर्ज पर, बनारस की तर्ज पर बिहार के किस जिले में सीएनजी सीएनजी स्टेशन बनाने की घोषणा की गई है? तो ये की गई है पटना में। कहाँ पर की गई है? <clears throat> पटना में। मूव करते हैं दोस्तों आज के लास्ट क्वेश्चन पे, जो कि है बिहार का पहला, बिहार का फर्स्ट सोलर फ्लोटिंग प्लांट किस जिले में बनाया गया है? क्या है? बिहार का, बिहार का पहला, क्योंकि बिहार का पहला है। मैं हमेशा बोलती हूँ कोई भी चीज़ पहली होती है तो वो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाती है, किसी भी एग्जाम के एग्जाम में आने की उसकी संभावना बहुत हो जाती है। तो ये बिहार का पहला क्या है? सोलर फ्लोटिंग प्लांट। क्या है? सोलर फ्लोटिंग प्लांट किस जिले में बनाया गया है? तो ये बनाया गया दरभंगा जिले में। किसमें? दरभंगा जिले में। तो स्टूडेंट्स ये थी आज की अपनी बिहार स्पेशल और करंट अफेयर की क्लास। आप फीडबैक जरूर दीजिएगा कि आपको ये बिहार स्पेशल की क्लास से कितना लाभ हो रहा है, और आगे भी हम ऐसी कक्षा जब तक BPSC का 12 फरवरी को एग्जाम नहीं होता है, 11 फरवरी तक मैं ऐसे ही कंटिन्यू क्लासेस लाती रहूँगी। कुछ बिहार का स्पेशल लेंगे क्योंकि वहाँ से क्वेश्चन बनते ही बनते हैं, और बिहार का करंट अफेयर भी साथ साथ आपको कवर कराते हुए चलूँगी। अंत में दोस्तों यही रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को दबा ले, ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ अपनी सबसे पहले आपके फ़ोन पे नोटिफिकेशन आए और अब आप अपनी तैयारी को, अपनी RIVISION को अच्छे से करते रहे और BPSC के एग्जाम में आप अच्छा प्रदर्शन करें। तो all the best BPSC students के लिए। फिर मिलते हैं आपको अगली BPSC और स्पेशल क्लास में। धन्यवाद।